हाली में 64th Vimal Film Fair Awards 2019 की nominations list announce कर दी गई है Bollywood Industry के prestigious Film Fair Awards 2019 की nominations list announce हो चुकी है ये 64th Vimal Film Fair Awards होंगे जो 23rd March 2019 को मुंबई के जियो गार्डन में आयोजित किये जाएंगे इस बार B-Town के one of the most talented actor Ranveer Singh showstopper होंगे और awards के लिए nominations list जारी कर दी गई है इस बार के Film Fair Awards के nominations list में The Khans, Salman Khan, Aamir Khan और शारुक Khan को चुनौती देते हुए B-Town के young और talented actors ने अपना दबदबा बनाया है और यही कारण है के इस बार के Film Fair Awards के nominations में young actors का जलवा रहा इस बार Best Film Popular की category के लिए अंधादून, बधाई हो, पद्मावत, राजी, संजू और स्त्री के बीच मुकाबला होगा Best Director की category के लिए अमर कौशिक फॉर स्त्री, अमित शर्मा फॉर बधाई हो, मेगना गुलजार फॉर राजी, राजकुमार हिरानी फॉर संजू, संजू लिला भनसाली फॉर पद्मावत और श्रीराम रागवन फॉर अंधादून नॉमिनेटेड है 64th Vimal Filmfare Awards 2019 के nominations में शारुख खान को छोड़ कर Best Actor की list में कोई खान नहीं है Filmfare Awards 2019 के nominations में Best Actor in a Leading Role Male Popular की category के लिए शारुख खान भी Film Zero के लिए नॉमिनेटेड है शारुख खान के अलावा अक्षे कुमार फॉर पैड मैन, आयुषमान खुराना फॉर अंधादून, राजकुमार राव फॉर स्त्री, रनबीर कपूर फॉर संचु और रनवीर सिंग फॉर पद्मावत भी नॉमिनेटेड है बेस्ट आक्टर इन लीडिंग रोल फीमेल पॉपुलर की काटिगरी के लिए आलिया भट फॉर राजी, दिपिका पादुकोन फॉर पद्मावत, नीना गुप्ता फॉर बदाईयो, राने मुखर जी फॉर हिचकी और तब्बू फॉर अंधाधुन नॉमिनेटेड है बेस्ट आक्टर इन लीडिंग रोल मेल की काटिगरी के लिए अपार शक्ति खुराना फॉर स्त्री, गजराज राव फॉर बदाईयो, जिम सर्ब फॉर पद्मावत, मनोज पहवा फॉर मुल्क, पंकत श्रिपाथी फॉर स्त्री और विकी कॉशल फॉर संजु नॉमिनेट और वही दूसरी तरफ बेस्ट आक्टर इन सपोर्टिंग रोल फीमेल की काटिगरी के लिए गितांजली राव फॉर अक्टूबर, केट्विना काफ फॉर जीरो, शिखा तलसानिया फॉर विरेदी वेडिंग, सुरेखा सिखरी फॉर बदाईयो और यामिनी दास फॉर सु 23rd मार्च 2019 को देखते हैं कि फिल्म फेर अवार्च की ट्रॉफी कौन-कौन अपने घर ले जाता है